जब भी आप passport के लिए अप्लाई करते हैं तो आप ये जानना चाहते हैं कि कौन कौन सा documents लगेगा। वैसे मैं मैंने खुद अपना passport बनवाया था तो जो मुझे documents की ज़रूरत पड़ा था वो उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, तो वीडियो आप हमारे चैनल पर देख लेना। लेकिन चूँकि ऑफकोर्स मैं जो है एडल्ट में हूँ, बहुत सारे लोग बच्चे का बनाते हैं, बहुत सारे लोग जो है जो लोग सीनियर सिटीजन हैं उनका बनाते हैं, तो काफ़ी क्राइटेरिया होता है जिसमें लोग जो है passport बनाते हैं। सो कैसे आप खुद से चेक कर सकते हैं कि आपको कौन कौन सा documents लगेगा, क्योंकि हो सकता है कि कभी मैं कुछ बताऊँ या कोई और बताता है तो वो गलत भी बता देता है, या हो सकता है वो आपके लिए एप्लीकेबल नहीं हो। तो passport का ऑफिशियल वेबसाइट पे ये सारी सुविधा दिया गया है जिससे आप चेक कर सकते हैं कि आपको कौन कौन सा documents लगेगा। तो मैं आपको इस वीडियो में passport के ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से चेक करके बताऊँगा और आपको चेक करना बताऊंगा कि कैसे आप जान सकते हैं कि कौन कौन से documents की जरूरत पड़ेगा। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं Vijay Solution. तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। सो, इस तरीके से यह हमारा मोबाइल है। मैं इसके इस तरीके से ये गूगल क्रोम होगा आपके मोबाइल में कहीं ना कहीं, वहाँ से आपको ये गूगल क्रोम सिंपल सा ओपन कर लेना है। जब ओपन करेंगे तो यहीं पे आपको सर्च कर लेना है passport documents, passport documents लिख के सर्च कर लेना है। जब आप सर्च करते हैं तो इस तरीके से पहला वेबसाइट कुछ ऐसे ही आएगा, आपको सिंपल सा नीचे जाना है। यहाँ पे आपको एक वेबसाइट मिल जाएगा passport India का, देख सकते हैं लिखा passport India dot G O V dot I N. तो यह ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको इस वेबसाइट पे जाना है। वैसे इस वेबसाइट का लिंक जो होगा, यह लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ से कॉपी करके मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिया रहता है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे लिस्ट ऑफ documents दिया हुआ है। यहाँ पे आपसे पूछा जाता है कि किस तरीके का passport जो है आप अप्लाई करना चाहते हैं। अब मान लीजिए नॉर्मल के लिए अप्लाई करते हैं तो क्या आपको documents लगता है, और तत्काल के लिए करते हैं तो क्या, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। दोनों ऑप्शन यहाँ पे दिया रहता है। इसके अलावा यहाँ पे देखेंगे तो एप्लीकेशन कैटेगरी जो है यहाँ पे दिया हुआ है। इसमें जो है आपसे पूछा जाता है कि आप माइनर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या एडल्ट के लिए या सीनियर सिटीजन के लिए, तीनों का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। चलिए सबसे पहले नॉर्मल के लिए चुन लेते हैं। तो नॉर्मल मैंने passport अप्लाई कर लिया, यहाँ पे एडल्ट के लिए कर लेता हूँ। और उसके बाद जो है यहाँ पे कहा जा रहा है कि is application eligible for non E C R category. इसका मतलब ये होता है कि अगर आप दसवीं पास है तो आप नॉन ई सी आर में आते हैं। अगर आप दसवीं पास है तो आप यहाँ पे यस सेलेक्ट कर लो, अगर नहीं हो तो नो सेलेक्ट कर लो बस। ओके, बस आप इतना समझो, ज़्यादा मैं समझाऊंगा तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। नॉन ई सी आर जो दसवीं पास है वो नॉन ई सी आर में आ जाते हैं, उनको यस करना है, जो नहीं पास है वो नो सेलेक्ट करे बस यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद जो है कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। जब मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ और सवाल पूछा जाता है कि क्या आप जम्मू कश्मीर के हैं या नागालैंड के हैं, तो इस तरह के काफ़ी सवाल पूछते हैं। तो अगर इसमें से आपका कुछ होगा तो उसको सेलेक्ट कर लेना है, अदरवाइज जो है सिंपल सा नन ऑफ एबव देख रहे हैं यह चुन लेना है। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे व्यू रिक्वायर्ड document देख रहे हैं, नीचे वहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है ये वाला, आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से यह आ जाएगा और बता देगा क्या क्या documents की जरूरत पड़ेगा। देख सकते हैं सिर्फ दो documents इन्होंने कहा है कि आपको जो है प्रेजेंट एड्रेस जो भी होगा उसका प्रूफ देना है और यह मैंडेटरी है। यहाँ पे अगर एम लिखा हुआ है तो समझ लो कि मैंडेटरी है, देना ही पड़ेगा। और दूसरा जो है यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है, ये भी मैंडेटरी है। सो, अब बात करते हैं कि प्रेजेंट एड्रेस में आप क्या दे सकते हैं। तो उसके लिए सिंपल सा इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको आपको डॉक्यूमेंट दिखा देगा कि इनमें से कोई भी आप एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। जैसे वाटर बिल हो गया, telephone, electricity bill, income tax, assessment order जो होता है वो दे सकते हैं, गैस का कनेक्शन दे सकते हैं, आधार कार्ड दे सकते हैं, रेंट एग्रीमेंट दे सकते हैं, पेरेंट्स का passport कॉपी दे सकते हैं अगर माइनर है, मतलब जो छोटा बच्चा है तब उसके केस में, या कोई बैंक अकाउंट है उसका पासबुक है आपके पास और उस पर फोटो है तो वो भी दे सकते हैं। तो इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स आप दे देंगे, यहीं पे सिंपल सा लिंक मिल जाता है। तो यह हो गया आपका प्रेजेंट एड्रेस के लिए। दूसरा प्रूफ जो है आपको देना है डेट ऑफ बर्थ का, उसके लिए इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखा देगा कि इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, जैसे बर्थ सर्टिफिकेट हो गया, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट हो गया, या सर्टिफिकेशन जो है मैट्रिक का वो दे सकते हैं, या जो है कोई पॉलिसी का बॉन्ड है जैसे L I C L I C का है तो वो भी दे सकते हैं। इस तरीके से आप वोटर आई डी कार्ड दे सकते हैं, पैन कार्ड दे सकते हैं, ड्राइवर लाइसेंस दे सकते हैं, इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट्स दे सकते हैं। तो इन दो डॉक्यूमेंट्स के आधार पे जो है आपका बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब उसके बात करते हैं जो नॉन ई सी आर में होगा। अभी क्या है कि मैंने यहाँ पे नॉन ई सी आर में नो सेलेक्ट किया था, अभी मैं इसको यस कर दे रहा हूँ और उस कंटिन्यू पे क्लिक कर रहा हूँ और इसको भी नॉन ऑफ एबव कर दे रहा हूँ, चूँकि सेम प्रोसेस में बस मैं आपको E C R non E C R के ऑप्शन बता रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं बस वही डॉक्यूमेंट्स रहा है, तीसरा एक डॉक्यूमेंट्स बस बढ़ गया है जो कि आपका इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट्स देना होगा। तो इस तरीके से खुलकर आ जाएगा। इसमें पहला वाला डिप्लोमेटिक है तो ये आपका काम का नहीं आएगा, ये जो गवर्नमेंट सर्वेंट है उनके लिए है तो इसको भी आपको नहीं देखना है। तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो देखना है। यहाँ पे देख सकते हो और person having education qualification of matric and above, मतलब जो दसवीं से ज़्यादा पढ़ा हुआ है उनके लिए सिर्फ जो है मैट्रिक का देख सकते हैं यहाँ पे सर्टिफिकेशन मांगा जा रहा है, तो वो आप दे देना हो जाएगा। इसी तरीके से जहाँ पचास साल से किसी का एज जो है ऊपर है तो वो उसका भी दिया हुआ है, तो सब यहाँ पे दिया रहता है। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर आप एडल्ट है और दसवीं पास है तो आप अपना एक प्रेजेंट एड्रेस दे दो, इसमें से कोई भी, जैसे मान लो कि आधार कार्ड दे दो, इसमें proof of date of birth में आप कोई भी इनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स दे दो, जैसे पैन कार्ड दे सकते हो, वोटर आईडी कार्ड दे दो, ड्राइवर लाइसेंस दे दो, इनमें से कोई भी एक दे दो, या बर्थ सर्टिफिकेट वो दे दो, और उसके बाद जो है आपका दसवीं का सर्टिफिकेट लगेगा। अब बात कर लेते हैं, कुछ लोग जो है बच्चे का अपना देखना चाहते हैं कि बच्चे का मुझे बनाना है तो क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, वो भी मैं यहीं पे आप चेक कर सकते हो। उसके लिए आप सिंपल से आप फ्रेश देख सकते हैं, फ्रेश एडवाइजरी यहाँ पे नीचे रहता है, उसी पे वापस क्लिक करके जा सकते हैं। यहाँ से आपको नॉर्मल है तो नॉर्मल सेलेक्ट कर लो, तत्काल है तत्काल। उसके बाद जो है बच्चा है तो माइनर आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद जो है सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जब क्लिक करेंगे तो इस तरीके से काफ़ी सवाल पूछे जाएंगे कि आपका बच्चा को पंद्रह से अठारह साल तो नहीं है, इस तरीके से पूछा जाता है। जम्मू कश्मीर से तो नहीं है, नागालैंड से तो नहीं है, इस तरीके से सवाल पूछा जा रहा है। इसके अलावा एक जो है काफ़ी सारे लोगों को हो सकता है ये हो कि अगर उनके माता-पिता के पास passport हो और उस और उनके दोनों को जो है हस्बैंड वाइफ का नाम प्रिंट हो वोटर उस पर passport पे, तो वो हो तो आप यहाँ पे चुन सकते हैं। अगर नहीं होगा तो कोई ज़रूरत नहीं है, ना भी चुनेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन है तो आप चुन लो, उससे क्या होता है कि ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलता है। तो इसमें से अगर कोई है तो जवाब दे दो, नहीं तो इसको ऐसे रहने दो और व्यू documents पे क्लिक कर दो। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बच्चे का दिखा दिया कि जिसका बच्चे का उम्र पंद्रह साल से नीचे का है वैसे बच्चों के लिए documents लगेगा proof of present address, proof of date of birth, ठीक है। उसके अलावा एक फॉर्म लगेगा जो एनेक्सचर डी है वो देना होगा, और अगर माता पिता का passport है तो उन दोनों का फोटोकॉपी लगेगा। अगर नहीं है तो इसको न भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, passport बन जाएगा। जो फॉर्म होता है यहीं से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ये एनेक्सचर डी, इस पर क्लिक करेंगे तो एक फॉर्म जो है डाउनलोड हो जाता है। मैं दिखाता हूँ मेरे मोबाइल में इसमें डाउनलोड हो गया होगा, देख सकते हैं एनेक्सचर डी या डाउनलोड हो गया है। अगर मैं इसको ओपन करके दिखाऊँ तो इस तरीके का एक फॉर्म होता है जो आपको भर करके देना है। और उसके बाद जो है जो documents है, जैसे प्रेजेंट एड्रेस में आप इन यहाँ पे चेक कर लेना, इनमें से कोई भी, जैसे आधार कार्ड बच्चे का दे देना, उसी से काम हो जाएगा। और अगर आप डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो डेट ऑफ बर्थ में मतलब बर्थ प्रूफ में आप इनमें से कोई भी एक दे देना। वोटर आईडी कार्ड तो होगा नहीं बच्चे का, पैन कार्ड भी होगा नहीं, सो आप बर्थ सर्टिफिकेट वहाँ पे दे सकते हो, या अगर आपने बच्चे के नाम से कोई बॉन्ड लिया हुआ है तो वो भी दे सकते हैं। तो इस तरीके से जो है ये सारी चीज़ आ जाता है, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस तरीके से जो है हमने यहाँ पे तीन बता दिए। पहला एडल्ट होगा और जो पढ़ा लिखा हो दस मतलब दसवीं से ज़्यादा पास हो उनके लिए, जो दसवीं से पास नहीं है उनके लिए अलग से मैंने बता दिया, और तीसरा जो बच्चा है उनके लिए बता दिया। तीनों का चेक करना बता दिया। बाकी और भी सारी चीज़ें हैं तो आप यहाँ इस वेबसाइट से चेक कर सकते हो। कोई भी कन्फ्यूजन हो आप नीचे कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।